हाय एवरीवन, मेरा नाम अभिषेक है और आज हम एक क्वेश्चन को समझेंगे। क्वेश्चन है prove that root two is irrational. Irrational का मतलब होता है अपरिमेय। तो हमें प्रूव करना है कि √2 क्या है, irrational है। तो इसको प्रूव करने के लिए हम सपोज करेंगे कि √2 क्या है, रेशनल नंबर है, मतलब कि परिमेय संख्या है। और जैसा कि हम जानते हैं कि अगर कोई नंबर रेशनल नंबर होता है तो उसको हम पी बाई क्यू के फॉर्म में लिख सकते हैं। तो यहाँ पर √2 को हम पी बाई क्यू के फॉर्म में शो करेंगे और जो पी और क्यू होंगे वह इंटीजर होंगे जिनका कोई कॉमन फैक्टर नहीं होगा, वन के सिवा कोई कॉमन फैक्टर नहीं होगा। उसके बाद हम दिखाएंगे कि पी और क्यू जो इंटीजर हैं इनका वन के सिवा भी और कॉमन फैक्टर मिल रहा है, जिसके वजह से हमारा जो सपोजिशन है वो रॉन्ग हो जा रहा है। उसके आधार पर कहेंगे कि √2 क्या है, irrational है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो सपोज करते हैं कि √2 क्या है, रेशनल नंबर है। Let us suppose root two is rational number and we can write root two equal to p by q, where p and q are integers having no common factor other than 1. हमने सपोज किया कि √2 क्या रेशनल नंबर है और यहाँ पे √2 को हमने p बाई क्यू के फॉर्म में लिखा, जहाँ पे p और q इंटीजर है और इनके बीच में कोई कॉमन फैक्टर नहीं है, वन के सिवाय कोई कॉमन फैक्टर नहीं है। चलिए अब आगे सॉल्व करते हैं। तो जब q √2 के साथ आएगा तो ये हो जाएगा root two q equal to p। अब इन दोनों साइड को स्क्वायर करते हैं और स्क्वायरिंग बोथ साइड, तो ये हो जाएगा, जब दोनों साइड को स्क्वायर करेंगे ऐसे तो ये हो जाएगा √2 का square two q square equal to p square. अब यहाँ पे ध्यान दीजिएगा, two q square equal to p square, जैसे कि मान लीजिए टेन इक्वल टू होता है टू इंटू फाइव, तो इसका मतलब हुआ कि जो टेन है उसका फैक्टर टू भी है और फाइव भी है, या फिर कहें टेन को टू भी डिवाइड करता है और फाइव भी डिवाइड करता है। तो यहीं पे two q square equal to p square, तो इसका मतलब हुआ कि जो टू है वह पी स्क्वायर को डिवाइड कर रहा है, या यूं कहें कि टू क्या है, पी स्क्वायर का फैक्टर है। तो यहाँ लिखेंगे टू डिवाइड्स पी स्क्वायर।
टू डिवाइड्स पी स्क्वायर। अब यहाँ पे ध्यान दीजिएगा एक और पॉइंट, अगर कोई नंबर किसी और नंबर को डिवाइड करता है तो वह नंबर उसके स्क्वायर को भी डिवाइड करेगा। जैसे कि यहाँ पे टू जब पी स्क्वायर को डिवाइड कर रहा है तो यही टू पी को भी डिवाइड करेगा। जैसे कि मान लीजिए टू है सिक्सटीन को डिवाइड कर रहा है और सिक्सटीन को लिख सकते हैं फोर स्क्वायर, और जैसा कि हम देख रहे हैं कि टू फोर को भी डिवाइड कर सकता है और फोर स्क्वायर को भी डिवाइड कर सकता है, यानी कि that implies that two divides P. यहाँ से हमको मिला टू डिवाइड्स पी। तो इसका मतलब हुआ कि जब टू पी को डिवाइड कर रहा है तो इसका मतलब हुआ कि टू क्या है, पी का फैक्टर है। जैसे कि यहाँ पर ten equal two into five लिखे हैं तो इसका मतलब हुआ कि टू टेन का फैक्टर है, या यूं कहें टू टेन को डिवाइड कर रहा है। वैसे ही फाइव टेन का फैक्टर है या फिर फाइव टेन को डिवाइड कर रहा है। हमने लिखा है टू डिवाइड्स पी, यानी कि two is factor of P. तो यहाँ लिख दीजिए two is is a factor of P. यहाँ पे इक्वेशन नंबर फर्स्ट डाल दीजिए। इसके बाद में हम लिखेंगे two C equal to P. अब यह क्यों लिख रहे हैं, यह देखिए, मान लीजिए कोई नंबर है, मान लीजिए हमारे पास है ट्वेल्व, और ट्वेल्व को लिख सकते हैं टू इंटू सिक्स। अगर हम टू को सिक्स से मल्टीप्लाई करते हैं तो हमको मिलता है ट्वेल्व। तो वैसे ही हम सी को एक ऐसा इंटीजर मान के चलेंगे कि जब टू का मल्टीप्लाई सी में करते हैं तो हमको मिलता है पी। तो यहाँ लिख दीजिए C is some, some integer. C is some integer मतलब कि सी कोई इंटीजर है जिसमें टू का मल्टीप्लाई करते हैं तो हमको मिलता है पी। अब इसको बोल दीजिए सेकेंड इक्वेशन। अब इसके बाद सॉल्व करते हैं तो जब पी की वैल्यू हमने टू सी लिखा है, इस वैल्यू को हम इक्वेशन नंबर फर्स्ट में रखेंगे। तो इस पी की वैल्यू हम इक्वेशन नंबर फर्स्ट में रखते हैं तो हो जाएगा टू की square equal to P square P two C square. तो हो जाएगा टू की square equal to four C square. तो फोर को टू से टू टाइम्स में कैंसिल, तो यह हो जाएगा Q square equal to two C square. यहाँ पर ध्यान दीजिएगा, लिखा है Q square equal to two C square, तो इसका मतलब हुआ कि जो टू है वह क्यू स्क्वायर को डिवाइड कर रहा है, और जब टू क्यू स्क्वायर को डिवाइड कर रहा है तो यह टू क्यू को भी डिवाइड करेगा। तो यहाँ लिख दीजिए टू डिवाइड्स Q, यानी कि that implies that two is a factor of Q. यहाँ पर हमको मिला two is a factor of Q और यहाँ पे मिला था two is a factor of P, यानी कि इस कंडीशन से और इस कंडीशन से हमको मिलता है कि टू क्या है, पी और क्यू का कॉमन फैक्टर है। और हमने सपोज किया था कि पी और क्यू ऐसे नंबर हैं, ऐसे इंटीजर हैं जिनके बीच में वन के सिवा कोई कॉमन फैक्टर नहीं है, लेकिन यहाँ पे टू पी का भी फैक्टर है और टू क्यू का भी फैक्टर है, यानी कि इसके हिसाब से टू क्या है, इन दोनों का कॉमन फैक्टर है। अब हम आगे लिखेंगे कि from above we find that two is a common factor of P and Q but it contradicts our supposition, मतलब कि हमने जो सपोज किया था उसको यह गलत साबित कर दे रहा है। तो इसके हिसाब से कहेंगे कि यह √2 क्या है, irrational नंबर है। आगे लिखेंगे from above we find that 2 is a common factor of P and Q, but this contradicts our supposition that no any other number is common factor than 1. So root 2 is irrational.
Next लेक्चर में अन्य क्वेश्चन को देखेंगे। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।